Anand Mohan की रिहाई के बाद बिहार की सियासत किस दिशा की तरफ जाएगी, अपने आप में बड़ा सवाल है। इसके क्या मायने हैं, क्या जाति की राजनीति हो रही है, इसको लेकर भी हम चर्चा करेंगे। मेरे सहयोगी Rajeev Ranjan हमारे साथ बने। राजीव, आपसे मैं जानना चाहूंगा और इस मुद्दे को मैं दो दृष्टिकोण से, एक राजनीतिक दृष्टिकोण से आपसे समझना चाहूंगा और एक सामाजिक दृष्टिकोण से, क्योंकि राजनीति के लिहाज से हो सकता है ये वोट बैंक की राजनीति हो रही हो, राजनीतिक दृष्टि से हो सकता है ये सत्ता की राजनीति, सत्ता पाने की राजनीति हो रही हो, लेकिन सामाजिक दृष्टि से मैं आपसे समझना चाहूंगा, क्योंकि आप जनता के बीच जाते हैं, जनता का मन टटोलते हैं, जनता से सवाल करते हैं, समाज कैसे देखता है जब इस तरह से एक अपराधी को सरकार नियम में बदलाव कर कर छुड़ा देती है? समाज किस तरह से देखता है जब इस तरह के अपराधी उनके बीच वोट मांगने आते हैं और देश की संसद में भी पहुंच जाते हैं? समाज का क्या रोल है और राजनीतिक पार्टियों का क्या रोल है? इस पूरे मुद्दे को किस तरह से देख रहे हैं राजीव आप?
देखिए, समाज तो देखता रहता है और जब समय आता है तो समाज अपना निर्णय और अपना फैसला सुनाता है। राजनीतिक दल अपने हिसाब से फैसले करते हैं, सरकारें अपने हिसाब से फैसले करती हैं। जब आप Anand Mohan की रिहाई पर सवाल उठाते हैं तब आप बिल्किस बानो के रेप और उस उनके परिवार के साथ सदस्यों की हत्या के आरोपियों को जब इसी आधार पर और इसी नियम के तहत छोड़ा गया था तो वो भी गुजरात सरकार का फैसला था और उन्होंने गुजरात चुनाव के पहले ये आ, आ, फैसला किया और उनकी रिहाई का मार्ग प्रशस्त किया, उनको माला पहना करके उनका स्वागत किया गया, दुनिया ने देखा है। दरअसल क्या है रवि कि उम्र कैद के मामले में जब चौदह साल सजा हो जाती है तब उसके बाद कैदी का जो व्यवहार है और तमाम कई मापदंड है उसको देख करके राज्य सरकारें रिव्यू कर सकती है और उनकी रिहाई का रास्ता खोल सकती हैं। ठीक इसी इसी कानूनी दांव पेच से गुजरात में बिल्किस बानो के रेप और उसके परिवार के हत्या के आरोपियों को छोड़ा गया और ठीक उसी तरह से यहाँ पर सत्ताईस लोगों को छोड़ा गया जिसमें Anand Mohan का ग्यारहवां नंबर है। लेकिन Anand Mohan का मामला एक मामले में अलग है। जब आप सरकारी सेवक को जान से मारते हैं तब उसके लिए आपको सजा का प्रावधान अलग है और उस उस प्रावधान को बिहार सरकार ने अलग, बिहार सरकार ने उसको भी हटाया, खास करके उस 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 व्यवस्था से Anand Mohan को अकेला फायदा हुआ। तो मैं कहता हूं ये विशुद्ध रूप से राजनीतिक फैसला है। आपको याद होगा दो साल पहले जब Anand Mohan की चौदह साल की आ, आ, जेल जेल चौदह साल का कैदी जीवन पूरा हो गया था, उसके बाद राजपूत बिरादरी के कुछ प्रभावी लोगों ने Anand Mohan की रिहाई के लिए बिहार सरकार से अपील की थी या कोशिश की थी। तब तत्कालीन मुख्यमंत्री nitish kumar ने एक झटके में उस समय उनके इस अनुरोध को अस्वीकार कर दिया था, उस पर कोई कान नहीं दिया था। तब बीजेपी के साथ वो थे और जैसे ही आरजेडी के साथ आए, अगर चौदह साल ही सजा की बात है तो वो दो हज़ार इक्कीस में पूरी हो गई थी और तब भी मांग की गई थी, लेकिन तब nitish kumar या उनकी सरकार ने ये फैसला नहीं किया। ये दो हज़ार तेईस में किया है, जबकि 2022 अगस्त में जब आरजेडी के साथ वो आए हैं उसके बाद ये किया गया। इसका विशुद्ध राजनीतिक फैसला इसलिए मैं कह रहा हूँ कि देखिए, बिहार में वैसे तो आरजेडी के साथ राजपूत बिरादरी और उसके कुछ नेता हमेशा ही रहे हैं, और लेकिन जो रघुवंश प्रसाद सिंह एक महत्वपूर्ण चेहरा थे, आपको मालूम है, जगदानंद सिंह महत्वपूर्ण चेहरा हैं, लेकिन उनके बेटे जो हैं उनसे आरजेडी का वर्तमान नेतृत्व जो है उससे बहुत ठीक बनती नहीं है, बहुत पटती नहीं है। जगदानंद सिंह की जो हैसियत आरजेडी में लालू यादव के ज़माने में थे, उनके बेटे की इस समय के आरजेडी में पसीने भर भी नहीं है। तो पुराने जो राजपूत चेहरे थे आरजेडी के साथ, या अब उसमें कुछ है नहीं, और जो है वो अपने को साइडलाइंड महसूस करते हैं। तो एक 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 इलाका खास है, खास करके अगर आप गणित ऐसे देखें तो पिछले चुनाव में 28 राजपूत विधायक जो जीते हैं उसमें ज़्यादातर भारतीय जनता पार्टी के खेमे से जीते, और ज़्यादातर बड़ा हिस्सा एनडीए के हिस्से का था। हालांकि अब वो जेडीयू अलग हो गया, तब भी बीजेपी में एक अच्छी खासी संख्या राजपूत विधायकों की है। और माना यह गया कि चुनाव में राजपूत बिरादरी जो है वो ज़्यादातर एनडीए की तरफ है। उसको चार फीसदी आबादी है। देखिए, राजपूतों के बारे में मुलायम सिंह यादव एक बहुत अच्छी बात कहते थे कि इनकी आबादी चाहे जितना हो, माहौल बनाने में ये बहुत आगे रहते हैं। चट्टी चौराहों पर, चाय की दुकानों पर किसकी लहर चल रही है ये बोलने में पीछे नहीं रहते, बहुत वोकल होते हैं, टॉकेटिव होते हैं, बहुत ज़्यादा बातें करते हैं, तो ये आपका ज़मीन पर माहौल बनाने का काम करते हैं। तो इसलिए इनको अपने साथ जो पार्टी रखती है वो चुनाव से पहले कुछ माहौल को बदलने में मुंह से आ, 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 कोशिश करते हैं। ठीक इसी तरह शिवहर, सहरसा और उस कोसी इलाके में Anand Mohan का एक अच्छा प्रभाव है। और आ, बिहार की तकरीबन 40 विधानसभा सीटों और 8 लोकसभा सीटों पर राजपूतों का ठीक ठाक वोट है। और ऐसे समय में आज की बिहार की राजनीति में Anand Mohan से बड़ा राजपूत चेहरा महागठबंधन को नहीं मिल सकता था। तो ये सारी सियासी दांव पेच के चलते Anand Mohan को निकाला गया है। उनके बेटे खुद चेतन आनंद आरजेडी से विधायक हैं। और Anand Mohan, मैं बताऊं, सत्तर बरस के हो चुके हैं। Anand Mohan की छवि नब्बे के दशक में आपको याद होगा, नब्बे में जनता दल से उन्होंने चुनाव लड़ा, विधायक बने थे और आरक्षण के मुद्दे पर आरक्षण का विरोध करके आ, उन्होंने बिहार पीपल्स पार्टी उन्नीस सौ तिरानवे या चौरानवे में बनाई थी। और उसके आ, बिहार पीपल्स पार्टी बनाने के बाद आ, ये जो आ, पूरा उनका दौर चला था वो आरक्षण के विरोध से चला था। उस समय उस इलाके में राजपूतों और सवर्णों में उनकी एक अलग सी पहचान बन गई थी। वो सांसद भी पहुंचे, वो विधायक भी बने और देश के कम नेता हैं जिनको फांसी की सजा, मुझे नहीं लगता कि कोई आदमी जिसको विधायक और सांसद रहा उसको फांसी की सजा हुई।
जी।
Anand Mohan को निचली अदालत ने फांसी की सजा दी थी, हाई कोर्ट ने उम्र कैद में तब्दील दी, वो सुप्रीम कोर्ट आए तब भी हाई कोर्ट का फैसला बरकरार रखा। तो ये सब कानूनी दांवपेच एक अलग है, लेकिन ये निश्चित तौर पर एक राजनीतिक फैसला है और 2024 के चुनाव के लिए महागठबंधन की सरकार ने Anand Mohan की रिहाई का मार्ग प्रशस्त किया है।
बिल्कुल, क्या ये वोट बैंक की राजनीति हो रही है, इसी को लेकर हम चर्चा करेंगे।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news 24।